आपके सामने JEE Mains 2023 का Alternating current का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन JEE Mains 2024 के लिए भी। यह है in the given circuit the RMS value of current I R M S through the resistor R is, और आपको एक्सएल दिया हुआ है इंडक्टर का 200 ओम और ये होता है आपका ओमेगा एल, एक्स सी है आपका हंड्रेड ओम और ये, ये आप जानते हैं कि ये वन अपन ओमेगा सी होता है और रेजिस्टेंस आपका 100 ओम दिया हुआ है रजिस्टर का, यानी कि ये, ये दोस्तों आपका एक एल सी आर सर्किट है और ये आपका एक अल्टरनेटिंग वोल्टेज के साथ जुड़ा हुआ है जिसकी आर एम एस वैल्यू आपकी two hundred root two volt है। और दोस्तों आपको ऑप्शन दिए हुए हैं आई आर एम एस के two root two ampere, two ampere, half ampere और ट्वेंटी एम्पियर। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इस क्वेश्चन को आगे अटेम्प्ट करेंगे। तो, तो दोस्तों आप जानते हैं कि ये जो एल सी आर सर्किट होता है उसमें आपने एक फॉर्म एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, एक इक्वेशन पढ़ा होगा कि जो आई आर एम एस होता है वो, वो, वो होता है आपका V R M S upon Z. जो रेजिस्टेंस का काम नॉर्मल सर्किट में होता है वही हमारे जेड का काम होता है एल सी आर सर्किट में। तो फिर आप अब देखिए कि हम जेड कैसे निकालते हैं। तो फिर दोस्तों आप जानते हैं कि जो करंट है वो लीड करता है इन आ इंडक्टर और साथ में रहता है इन आ रजिस्टर 90 डिग्री के साथ दोस्तों वो लीड करता है, लीड किसमें दोस्तों इंडक्टर में, और लैग करता है आपके कैपेसिटर में। तो एक्सी आपका यहाँ हो जाएगा और जो नेट रेजिस्टेंस जो आता है दो, दोस्तों वो आपका होता है जेड, जो कि ये बीच से पास करता है। तो एक्सएल और एक्सी अपोजिट है तो वो दोस्तों आपके माइनस हो जाएंगे, तो एक्सएल माइनस एक्सी और ये आर, तो यहाँ से आपका जेड निकलेगा। और अब तो इसको आप कर ही सक-, सकते हैं। तो ये आपका 90 डिग्री है तो ये हो जाएगा आपका एक्सएल माइनस एक्सी का whole square plus R square. मैंने क्या किया, इसको पैरेलल शिफ्ट कर लिया, फिर उसके बाद पाइथागोरस थ्योरम से हमने निकाल लिया जेड। तो फिर आपको यहाँ पर एक्सएल की वैल्यू दी हुई है, एक्सएल की वैल्यू आपके पास 200 ओम है, एक्सी की वैल्यू आपके पास 100 ओम है और रेजिस्टेंस भी दोस्तों आपके पास 100 ओम है। तो आप जेड बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं, Z is equal to under root XL minus X C, यानी कि under root two hundred minus hundred का स्क्वायर प्लस हंड्रेड का स्क्वायर। तो फिर ये आपका हो जा रहा है दोस्तों 100 का स्क्वायर प्लस 100 का स्क्वायर, ये, या, यानी कि दोस्तों ये हो जाएगा आपका हंड्रेड रूट टू, हाँ हंड्रेड बाहर आ जाएगा और आपकी जेड की वैल्यू आ गई है दोस्तों हंड्रेड रूट टू ओम। तो फिर अब आप निकाल ही सकते हैं आई आर एम एस, वो आपका हो जाएगा V R M S upon Z. V R M S की वैल्यू देखिए तो आपको दी हुई है two hundred root two volt, ये, ये आपकी वी आर एम एस की वैल्यू है। तो फिर अब यहाँ पर आप पुट कर देंगे two hundred root two volt upon hundred root two ohm. तो फिर ये हंड्रेड टू या टू हंड्रेड और रूट टू से root two cancel, volt upon ohm आपका एम्पियर बन जाएगा। तो ये आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों टू एम्पियर का I R M S current की वैल्यू होगी। तो ये दोस्तों आपका बी आंसर इसका हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मैं आपको से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि अगर I R M S आपका टू एम्पियर है तो फिर आपका आई मैक्स क्या होगा? एट नॉर्मल कंडीशंस आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फिफ्टी हर्ट्ज़ ही रहेगी। तो अब आपको बताना है कि क्या आपका आई मैक्स होगा, ये आपको comment करना है answer. Thanks for watching, keep keep learning. और आप हमारी JEE PYQs की प्लेलिस्ट को नीचे लिंक से देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन से, जिसमें हमने JEE के बहुत सारे पी वाई क्यूज सॉल्व किए हैं क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के Physics और केमिस्ट्री के। Keep learning with Abhinav.